तो दोस्तों, अगर आप ढूंढ रहे हैं best one ton AC in India 2023, तो आपको पता होना चाहिए कि थ्री स्टार AC लूं या फाइव स्टार AC लूं, पावर कितना कंसीडर करूं जिससे कि कूलिंग कैपेसिटी बहुत अच्छी मिले, कितनी आईसीआर वैल्यू देखूं, 2023 के से कौन से मॉडल है जो आप खरीद सकते हैं। आज मैं आपको मेरे पांच पिक्स बताऊंगा जो one ton five star AC है। थ्री स्टार AC चाहिए तो इस वीडियो में आगे बताऊंगा वो भी। तो अगर आप सच में बेस्ट AC अपने लिए ढूंढ रहे हैं वन टन में फाइव स्टार, ये वीडियो आपके लिए ही है, पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको AC सीरियसली बाय करना है अच्छा वाला, क्योंकि हमने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च की है, काफ़ी मेहनत की है और पिछले कई सालों से हम AC पे वीडियो बना रहे हैं, तो हम आपको ईजिली बता सकते हैं कि कौन सा AC 2023 में आपके लिए बेस्ट रहेगा। पूरा वीडियो ज़रूर देखना अगर सच में आपको 1 ton Ac लेना है। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पहला कंफ्यूजन दूर करते हैं कि आपको थ्री स्टार लेना चाहिए या फाइव स्टार। अगर आपका यूजेस कम है, अगर आप दिन भर में तीन चार घंटे ही AC यूज़ करते हैं या चार घंटे भी करते हैं और पूरे साल में अगर आप तीन से चार महीने ही AC यूज़ करते हैं तो फाइव स्टार मत लीजिए, थ्री स्टार AC लीजिए। और थ्री स्टार के तीन बेस्ट मॉडल्स मैंने सजेस्ट किए हैं जो दो हज़ार तेईस के हैं, वो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा तीनों का। बहुत अच्छे मॉडल है, अगर three star AC one ton में चाहिए ज़रूर वो चेकआउट कर लीजिएगा। और अगर आपका यूजेज सात आठ घंटे या उससे ज़्यादा है पूरे दिन का, और अगर आप पूरे साल में पाँच छः महीने सात महीने तक AC यूज़ करते हैं या पूरे साल यूज़ करते हैं तो थ्री स्टार मत लीजिएगा, फिर आपको फाइव स्टार AC लेना चाहिए। काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी सेविंग होगी और आपकी बचत भी होगी। दोस्तों, अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको ज़रूर देखना चाहिए, आईसीआर लेवल होता है, जो आपको पता ही होगा अगर आप AC सर्च करने निकले हैं। लेकिन आईसीआर वैल्यू कितना होना चाहिए, Indian seasonal energy efficiency ratio जो है वो कितना होना चाहिए। तो अगर आप one ton five star AC ले रहे हैं तो पाँच से ऊपर ही होना चाहिए, जैसा कि आप इस लेवल में देख सकते हैं। और इसके साथ में आपको एक और चीज़ देखनी चाहिए जो काफ़ी सारे लोग मिस कर जाते हैं, वो है पावर। आपको पावर कैपेसिटी देखना चाहिए और अगर पैंतीस सौ है, तीन हज़ार पाँच सौ वॉट से ज़्यादा है और उतना है तो सबसे बेस्ट माना जाता है और बहुत अच्छी कूलिंग कैपेसिटी मिलने वाली है। लेकिन अगर आपको AC का प्राइस कम मिल रहा है और आईसीआर वैल्यू भी उसका ज़्यादा है तो आप बत्तीस सौ तक भी कंसिडर कर सकते हैं, बत्तीस सौ वॉट तक भी कंसिडर कर सकते हैं, बढ़िया कूलिंग कैपेसिटी आपको देखने को मिल जाएगी। दोस्तों, अब इंपॉर्टेंट बात आ जाती है कि अगर आपकी रूम साइज 120 स्क्वायर फीट से 130 स्क्वायर फीट की है तभी आपको 1 ton Ac कंसिडर करना चाहिए। अगर 130 स्क्वायर फीट से ज़्यादा है तो आपको 1 टन नहीं करना चाहिए कंसिडर, आपको 1.5 टन लेना चाहिए। 1.5 टन का मैंने सेपरेटली एक वीडियो बनाया है, इंडिया के टॉप फाइव मॉडल बताए हैं फाइव स्टार में, तो वो आई बटन पर आपको मिल जाएगा, वो ज़रूर जाके चेकआउट कर लीजिए अगर आपको 1.5 ton Ac लेना है। तो दोस्तों, best one ton AC in India 2023 की लिस्ट में नंबर पाँच से हम शुरू करते हैं। नंबर पाँच में मैंने लिया है सैमसंग कंपनी का 2023 वाला ये model, one ton five star AC model है और बहुत अच्छा मॉडल है। लेकिन फिर भी मैंने पांचवें नंबर पे इसे कंसिडर किया है। क्यों? क्योंकि उसके पीछे कुछ रीजन है। सबसे पहला जो इसकी पावर कैपेसिटी है वो बाकी जो AC बता रहा हूँ उनसे कम है। ये 3200 वॉट्स का है और इसकी आईसी वैल्यू 5.15 है। तो आईसी वैल्यू ठीक है क्योंकि पावर कैपेसिटी कम है तो आईसी वैल्यू बढ़ के ही आपको मिल रही है। उसके अलावा पीसीबी पे वारंटी आपको नहीं मिल रही है, एक साल की प्रोडक्ट पे वारंटी और 10 साल की कंप्रेसर पे वारंटी मिल रही है। उसके अलावा सारे फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। सैमसंग का ट्रस्ट आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। मॉडल नंबर मैंने स्क्रीन पे दे दिया है। और इसके अलावा अगर बात करें इसके फीचर्स के बारे में तो आप इसमें five in one convertible cooling कर सकते हैं, यानी कि इस AC को आप 40 परसेंट से लेके 120 परसेंट तक की कैपेसिटी पर रन करवा सकते हैं। इसमें डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी का यूज़ किया हुआ है, जिसमें आप 73 परसेंट इलेक्ट्रिसिटी सेविंग कर सकते हैं और 40 परसेंट कम ये नॉइज प्रोड्यूस करता है। फास्ट कूलिंग का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, क्योंकि इसके जो फिन्स हैं और जो इनलेट आउटलेट साइजेस हैं वो थोड़े से बड़े बनाए हुए हैं। दोस्तों इस AC में आपको कॉपर एंटीबैक्टीरियल फिल्टर देखने को मिलता है, जो एलिमिनेट करता है 99% बैक्टीरिया को। ऑटो क्लीन टेक्नोलॉजी का इसमें ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। 100% कॉपर कॉइल आपको देखने को मिलती है। आर थर्टी टू रेफ्रिजरेंट का इसमें यूज़ किया हुआ है, जो हर AC में यूज़ किया हुआ है। और इजी टू क्लीन फिल्टर है इसका, बहुत आसानी से आप उसे रिमूव कर सकते हैं और क्लीन कर सकते हैं। रस्ट एंड कोरोजन रेजिस्टेंस करवाने के लिए इसमें डूराफिन अल्ट्रा टेक्नोलॉजी कोटिंग का यूज़ किया हुआ है, जो काफ़ी अच्छी है। और इसके अंदर आपको फोर वे स्विंग का ऑप्शन नहीं मिलता, बस टू वे स्विंग का ऑप्शन ही मिलता है। तो दोस्तों AC बहुत अच्छा है, लेकिन आगे वाले मॉडल्स देखने के बाद ही आप कंसिडर कीजिएगा। बात करें इसकी एनर्जी कंजम्पशन की, तो पूरे साल की ये 481 यूनिट्स कंज्यूम करता है। अब मेन चीज़ की बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की, तो प्राइस काफ़ी अच्छा आपको मिल जाएगा। 35,000 से 36,000 के अंडर में ये देखने को मिल जाता है। बेस्ट ऑफर्स का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, सारे ही AC का ज़रूर जाके चेकआउट कर लीजिएगा। और 1.5 टन के भी ऑप्शंस वहाँ आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों नंबर फोर्थ पे हमने लिया है लॉयड कंपनी का one ton five star AC. Model number मैं दे दूंगा। और ये जो AC है इसकी वारंटी आपको एक साल की मिलती है प्रोडक्ट पे, 10 साल की कंप्रेसर पे वारंटी मिलती है। यहाँ पीसीबी पे वारंटी नहीं मिलती, लेकिन उसके अलावा सारी चीज़ें इसमें ज़बरदस्त दी हुई है। मैं आपको आगे वन बाय वन बताऊंगा। हेवल्स का ही सब ब्रांड है। बात करें इसके फीचर्स के बारे में, तो इसमें आपको five in one convertible option देखने को मिल जाता है, जिससे आप अलग अलग कूलिंग कैपेसिटी पे रन करवा सकते हैं। P M two point five filter आपको देखने को मिलता है और एंटीवायरस डस्ट फिल्टर भी आपको देखने को मिल जाता है। इस AC में आपको फोर वे स्विंग देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। फिल्टर क्लीन इंडिकेटर का भी इसमें ऑप्शन है, तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि कब आपको फिल्टर क्लीन करना है। 100% कॉपर कॉइल्स पे ही आपको देखने को मिलता है। लो गैस डिटेक्शन सिस्टम भी इसमें दिया हुआ है, तो अगर रेफ्रिजरेंट कम हो रहा है तो आपको उसका भी इंडिकेशन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों हेवल्स का ये काफ़ी दमदार मॉडल है, लॉयड का काफ़ी दमदार मॉडल है और इसके अंदर आपको आईसी वैल्यू देखने को मिलती है 5.07, जो कि काफ़ी अच्छी है। लेकिन दमदार चीज़ ये है कि इसके अंदर 3500 वॉट की कूलिंग कैपेसिटी देखने को मिलती है, तो आपको जो रूम है वो बहुत फास्ट और काफ़ी अच्छे से कूलिंग हो जाएगा, कूलिंग इफिशियंसी अच्छी मिलने वाली है। और पूरे साल की अगर एनर्जी कंजम्पशन की बात करें तो 533 यूनिट्स पर ईयर कंज्यूम करेगा।
कितने रुपए का आपको मिलेगा? तो ये अभी थर्टी फोर थाउजेंड से थर्टी फाइव थाउजेंड के बीच में अटका हुआ है, तो ज़रूर जाके आप चेकआउट कर लीजिएगा। लिंक इसका भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। दोस्तों आप बात करते हैं नंबर थ्री की, और नंबर थ्री पे जो मॉडल है वो है Panasonic का one ton five star AC model. और ये मॉडल मैं दूसरे नंबर पे लेना चाह रहा था क्योंकि ज़बरदस्त मॉडल है, काफ़ी अच्छा जापानीज टेक्नोलॉजी का इसमें यूज़ किया हुआ है, लेकिन फिर भी मैंने इसे थर्ड नंबर पे लिया। उसके पीछे कारण ये है कि ये थोड़ा सा ओवर प्राइस्ड है, थोड़ा सा महंगा ज़्यादा है, तो अगर आपको बजट की कोई प्रॉब्लम नहीं है तो इसे आप आंखें बंद करके ले सकते हैं, बहुत अच्छा मॉडल है। और नंबर वन पे जो मॉडल आने वाला है वो भी काफ़ी अच्छा है, तो पूरा वीडियो देखने के बाद ही आगे जाइएगा। तो ये जो मॉडल है एक साल की प्रोडक्ट पे वारंटी आपको देखने को मिलती है, चार साल की पीसीबी पे वारंटी देखने को मिलती है और नौ साल की कंप्रेसर पे वारंटी देखने को मिलती है। इस AC के अंदर आपको हाई बैक्टीरिया एंड वायरसेस का प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा। Seven in one convertible options आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे जो काफी दमदार है। टू सेंसर्स इसमें दिए हुए हैं, ह्यूमन एक्टिविटी अगर हो उसका सेंसर दिया हुआ है, और अगर कोई नहीं है तो एब्सेंस डिटेक्शन का भी इसमें सिस्टम है, तो अपने आप ही शटडाउन भी हो जाता है। फोर वे स्विंग देखने को मिलता है और फास्ट कूलिंग के साथ में देखने को मिलता है। सबसे खास बात यह है कि ये जो है पूरा स्मार्ट AC है, तो इसमें एलेक्सा का सपोर्ट और गूगल वॉइस असिस्टेंट कंट्रोल भी आपको देखने को मिलेगा। मेरा ऐप के थ्रू आप इसे कहीं से भी कंट्रोल कर सकते हैं, इसका ये बहुत अच्छा फीचर है। दोस्तों इसके अलावा auto convertible inverter, stabiliser free operation, ऐसे कई सारे छोटे छोटे आपको फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। मेन मुद्दे की बात करें तो अगर आईसीआर वैल्यू देखी जाए तो 5.10 इसकी आईसीआर वैल्यू है जो काफी अच्छी है। पावर की अगर बात करें, कूलिंग कैपेसिटी की बात करें तो 3500 वाट्स आपको यहाँ देखने को मिलते हैं, तो कूलिंग कैपेसिटी में भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है। उसके बाद में अगर बात करें ईयरली एनर्जी कंजम्पशन के बारे में तो आपकी ईयरली 531 यूनिट्स कंज्यूम हो रहे हैं, तो यहाँ भी काफ़ी अच्छा इन्होंने काम किया है। अब मेन जो बात है वो है प्राइस की, और प्राइस की वजह से ही थर्ड नंबर पे ये आया है। जैसा कि आप जानते हैं फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ के लगभग ये अभी कॉस्ट कर रहा है, और फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ थोड़ा ज़्यादा है, तो अगर ये बजट आपके लिए सही है तो इसे ज़रूर आप खरीद सकते हैं, नहीं तो वन नंबर का मॉडल आने वाला है, थोड़ा सा वेट और कर लीजिए। तो दोस्तों best one ton five star AC in India 2023 की लिस्ट में हम बढ़ चुके हैं नंबर दो पे। और अगर अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया है और सच में काम का लग रहा है तो प्लीज़ मेरा रिक्वेस्ट है वीडियो ज़रूर लाइक करके ही जाइएगा। नंबर टू पे हमने लिया है blue star one ton five star AC, जो कि बहुत दमदार मॉडल है और ब्लू स्टार बहुत अच्छा काम कर रहा है इंडिया में, इनके सर्विस नेटवर्क्स भी काफ़ी अच्छे हैं और कूलिंग बहुत अच्छी मिल जाती है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। वहीं ये मॉडल भी काफ़ी अच्छा निकल के आ रहा है। दोस्तों इस AC में आपको 100% कॉपर कॉइल्स देखने को मिलती है। Anti corrosive blue fin coating का इन्होंने यूज़ किया हुआ है जो बहुत अच्छी सी ड्यूरेबिलिटी देता है AC को। Five in one convertible options आपको देखने को मिल जाते हैं, तो आप फाइव डिफरेंट कैपेसिटी पे इसे रन करवा सकते हैं। टर्बो कूलिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है जिससे बहुत फास्ट कूलिंग आपको देखने को मिल जाती है।
110% कैपेसिटी पे ये रन होता है। फोर वे स्विंग का ऑप्शन आपको इसमें देखने को मिलता है, जो काफ़ी अच्छी बात है। वारंटी की अगर बात करें तो 10 साल की कंप्रेसर पे वारंटी और 5 साल की पीसीबी पे आराम से आपको वारंटी देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस दमदार AC की आईसीआर वैल्यू के बारे में। इसमें आपको 5.05 की आईसीआर वैल्यू देखने को मिल जाती है। पावर की बात करें तो थोड़ी सी कमी आपको देखने को मिल रही है, 3375 वाट्स की यहाँ पे आपको पावर देखने को मिल रही है, तो थोड़ा ही कम है, लेकिन आप कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि जो दूसरी चीज़ें हैं वो काफ़ी दमदार आपको देखने को यहाँ मिल रही है। उसके अलावा पूरे साल की 517 यूनिट्स कंज्यूम करता है, 517 यूनिट्स कंज्यूम करता है, तो यहाँ भी काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल रहा है। अब बात करें इसकी प्राइस पॉइंट की तो ये 37,000 के अराउंड आपको देखने को मिलेगा। 37 में भी काफ़ी अच्छी डील है और काफ़ी अच्छा AC है, ज़रूर इसे कंसिडर आप कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, चेकआउट कर लीजिएगा। तो दोस्तों best AC in India 2023 one ton five star की लिस्ट में नंबर वन पे हमने लिया है LG कंपनी का one ton five star model, जो कि 2023 का ही मॉडल है। एआई डुअल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी का इन्होंने यूज किया हुआ है और मैं आपको मॉडल नंबर यहाँ मेंशन कर दूंगा। एक साल की प्रोडक्ट पे वारंटी, पाँच साल की पीसीबी पे वारंटी और दस साल की कंप्रेसर पे वारंटी आपको देखने को मिलती ही है। लेकिन उसके साथ में कई सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। LG का ट्रस्ट आपको देखने को मिल जाता है, बहुत अच्छा सा आफ्टर सेल सर्विस आपको देखने को मिल जाता है और काफ़ी अच्छा कूलिंग आपको देखने को मिलेगा, बड़ा पावरफुल कूलिंग देखने को मिलेगा। बात करें इसके फीचर्स के बारे में, इसके अंदर एआई डुअल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी आपको देखने को मिल जाती है, जो काफ़ी कमाल की है और बहुत सारे फीचर्स को एक्टिवेट करती है। एआई कन्वर्टिबल ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, six in one convertible cooling आपको देखने को मिल जाती है। इसका विराट मोड काफ़ी हाईलाइटेड है कंपनी की तरफ से और इसमें आपको बहुत पावरफुल और फास्ट कूलिंग देखने को मिल जाती है अगर आप विराट मोड मोड ऑपरेट करते हैं। म्यूट फंक्शन इसमें दिया हुआ है जो थ्री सेकेंड्स में वर्किंग है और फोर वे स्विंग का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी बात है। एचडी फिल्टर और एंटीवायरस प्रोटेक्शन आपको इसमें देखने को मिल जाता है। ऑटो क्लीन टेक्नोलॉजी भी इसमें आपको देखने को मिल जाती है। ओशन ब्लैक कोटिंग का इसमें यूज़ किया हुआ है और हंड्रेड परसेंट कॉपर कॉइल्स का यूज़ किया हुआ है। लो गैस डिटेक्शन सिस्टम भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन देखने को मिल जाता है। मानसून कंफर्ट, मानसून में अगर आप यूज़ करेंगे तो भी आपको बहुत अच्छा सा एक फंक्शन देखने को मिल जाता है जो मॉइस्चर को कंट्रोल करता है। तो दोस्तों AC काफी दमदार है और इसके अलावा छोटे-छोटे कई सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। बात करें इसकी आईसीआर वैल्यू की तो 5.20 इसकी आईसीआर वैल्यू है, जो बहुत दमदार है। क्यों? क्योंकि इसका जो पावर है वो भी 3500 वॉट है, उसके बावजूद भी पावर कैपेसिटी, आईसीआर वैल्यू की कैपेसिटी अच्छी है। बात करें ईयरली एनर्जी कंजम्पशन की तो 521 यूनिट्स पर ईयर ये कंज्यूम करता है। अब आप पूछेंगे कि इसका प्राइस कितना है, तो इसका प्राइस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहां आप क्लिक कीजिए और इसे ज़रूर चेकआउट कर लीजिए। अगर आपको पसंद आए तो वहां से आप इसे परचेस कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो काम का लगा होगा। लाइक नहीं किया हो तो कर दीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।